दोस्तों मैं शमशाद गढ़वा झारखंड से। दोस्तों देखिए इधर में हमारा राजहंस है जो मेल फीमेल है और अभी राजहंस हमारे पास केवल दो ही पीस है, एक पेयर है। और दोस्तों इससे पहले जैसे कि आप लोग को बताए थे कि हमारे पास बहुत सारा राजहंस थे जो मैं सेल कर दिया और मैं एक ही पेयर रखा हूँ। दोस्तों आज आप लोग को जैसे राजहंस कि कब अंडा देते हैं और कितना अंडा देते हैं सब आज आप लोग को मैं बता दूंगा और कितना दिन में अंडे से बच्चा भी निकालते हैं। जैसे कि एक भाई दोस्त हमसे पूछ रहे थे कि भाई हम कैसे पता करें कि हमारा राजहंस अंडा देने वाला है, तो भी आप लोग को मैं बता दूंगा और कितना अंडा देते हैं ये भी बता दूंगा और, और साल में कितना बार ये लोग अंडा देते हैं ये भी बता दूंगा। दोस्तों जैसे हमारा मैं इस राजहंस के बारे में और भी वीडियो बनाया हूँ, उसमें भी मैं पूरा डिटेल्स बताता हूँ, एक ही वीडियो में सभी चीज़ बता देता हूँ और फिर से आज आप लोग को मैं बता दूंगा और राजहंस का अंडा देने का समय कब होता है ये भी आप लोग को मैं बता दूंगा। और दोस्तों देखिए इधर में एक ही पेयर हमारे पास राजहंस है, मैं ये लोग को गड्ढा इधर में बना दिया हूँ और ये लोग गड्ढे में नहाते हैं और ये दोनों मेल फीमेल बहुत ही मस्ती करते हैं। और इस गड्ढा में मैं पानी भर देता हूँ और आप भी छोटा गड्ढा बना दीजिए और वो लोग को गड्ढा में गड्ढा में पानी भर दीजिए, वो लोग मस्ती करेंगे और मीटिंग भी उसी में ये लोग करेंगे। तो दोस्तों जैसे राजहंस साल में एक ही बार अंडा देता है, वो अंडा जनवरी के करीब ये लोग अंडा देते हैं। और दोस्तों ये ज़्यादा अंडा भी नहीं देते हैं, छः सात, कोई कोई दस, कोई कोई पंद्रह ऐसे करके अंडा देते हैं। लेकिन हमारे पास ये राजहंस केवल छः ही अंडा दिए हैं। जैसे ये लोग दो मरतबा पहले ब्रीड कर चुके हैं और एक मरतबा अभी ये लोग अंडा देंगे। और बहुत सारे दोस्त जो हैं, हम हमारे जो करीब में जो दोस्त हैं वो लोग का राजहंस भी अंडा दे दिया है और हमारा भी राजहंस एक दो दिन के अंदर अंडा दे देगा। और दोस्तों जब ये लोग अंडा देते हैं तो एक दिन गैप करके अंडा देते हैं। जैसे आज अंडा दिए तो कल गैप करके परसों ये लोग अंडा देंगे। और इसका अंडा का साइज़ भी बहुत ही बड़ा होता है। और दोस्तों ये अपना अंडा दे करके अपने से अंडा को हैच करते हैं, सेकते हैं और बत्तीस दिन बाद इसका अंडा बच्चा, अंडा से बच्चा निकल जाता है। और दोस्तों जैसे आपका राजहंस मीटिंग करने लगा तो आप समझ जाइए कि हमारा राजहंस अंडा देगा। और ये लोग मीटिंग भी जब अंडा देने का सीज़न होता है तभी ये लोग मीटिंग करते हैं और नहीं तो ये लोग मीटिंग कभी नहीं करते हैं। जैसे जनवरी के करीब ये लोग अंडा देते हैं, आप लोग को बताया, तो जनवरी के करीब ही ये लोग मीटिंग भी करेंगे। जब ये लोग को अंडा देने के समय होगा तभी ये लोग मीटिंग करेंगे और मीटिंग करेंगे तो ये लोग अंडा ज़रूर देंगे। आप ऐसे करके समझ सकते हैं। और फीमेल का जैसे अंडा देने वाला जो जहाँ जगह होता है वहाँ पे जैसे चाकू टाइप का मतलब सोझा सोच बन जाता है, उससे भी आप लोग जैसे सीना का जो हड्डी होता है ना वो वाला निकल जाता है, उससे भी आप पता कर सकते हैं कि मतलब ये अंडा देने वाला है। और दोस्तों ये लोग को खाने में जैसे गेहूं, चावल और मैं मक्का भी देता हूँ, ऐसे करके ये लोग को खाने में दे सकते हैं। उबला हुआ भी चावल दे सकते हैं या ऐसे भी चावल या धान भी ये लोग बहुत ही अच्छे से खाते हैं। और खाना में ये लोग को हरा चारा भी चरते हैं, जैसे दूब घास हुआ दूब घास को ये लोग बहुत ही शौक़ से खाते हैं, वो भी आप ये लोग को दे सकते हैं। और अगल बगल में आपका जो दूब घास अगर होगा तो ये लोग अपने आप चर लेंगे। और ये लोग को कुछ भी आप जैसे मुर्गी के नॉर्मल दाना देते हैं वही ये लोग खाते हैं। दोस्तों ये शाकाहारी पंछी है, मीट या मछली ये लोग नहीं खाते हैं, ये शाकाहारी पंछी है। और दोस्तों हमारे पास राजहंस को मैं जैसे हम बकरी भी पाले हैं तो वही वाला रूम में मैं ये लोग को रखता हूँ, लेकिन अब ये लोग अंडा देंगे एक दो दिन के अंदर, तो ये लोग का सेटअप भी हमको बनाना है ताकि इसी में ये लोग अंडा देंगे और अपने।